सबसे पहले बच्रावा बिधान सभा में पहुंचेंगे और उनको आने को ले करके यहाँ पे जन सहलाब उमला है आप देख सकते हमाई पीछे कि इस पेकार यहाँ पे समाजवादी पाल्टी के जो लोग हैं समाजवादी के नेता हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं लगातार सभा की शुनने के लिए यहाँ पे लोग पहुंच रहा हैं हमाई साथ बाचीत करने के लिए बच्रावा से पूर विधायक रामलाला केला हिंसे हम जानते कि आखिर आज उनके आगमन को ले करके किन प्रकार की तैयारियां बच्राव विधान सभम की गई विधायक जी आज बच्रावा की सरजमी पर हमारे राश्टी अध्यक्स माने अखिलेश शादोजी पधार रहे हैं और पूरे विधान सभा छेत्र का नौजवान किसान पूरी तरीके से अपने जहिवर अपने नेता के स्वाधत के लिए उमर रहा है और पूरे छेत्र के कोने कोने से बहुत पड़ा जहिवर अपने नेता को सुनने के लिए आ रहा है और उमरता हुआ जहिवर इस बात को कि गवाही दे रहा है कि 2022 के चुनाओं में उत्तर बदेश का मुखमंत्रिय अगर कोई बन सकता है तो उसका नाम है मुलाइक अखिलेश यादों के अंदर विजन है नोजवान कैसे ठीक हो तो सारी जाज विरादरी धर्म मजहब के बंदनों को तोड़कर सर्वहारा के हितों की अगर आज कोई बात करने वाला है तो उस नोजवान नेता का नम है अखिलेश यादों इसलिए आज पूरा उत्तर में अखिलेश यादों के में अमस्तर रहा है और सकाल लोगों का उनके actors मंग रहेंगा किस्कुतार की देंगे एक सब्सक्रों का अपने नेता की सबान से जनता नमोजवान hear कि वो क्या संदेश हमको देना चाहते हैं और उनका एक ही संदेश होता है और क्या संदेश यहां देंगे फिलाल हम लोगों को अभी तक जो संदेश है कि 2022 में भारती जिनता पार्टी की साथ कार को उखार पेखना है और उनका यह कहना है कि जब तक भादपा की सफाई नहीं तब तक कोई धिलाई नहीं यह संदेश सोच देने के लिए यहां पर आ रहे हैं और उनके संदेश को उनके सब्सक्राइब करके उनके आदेश को मन कर हम लोग करने काम करने काम करें है